हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक वर्ष भाद्रपद मास के शुक्ल चतुर्थी को हिंदुओं का प्रमुख त्योहार गणेश चतुर्थी मनाया जाता है। गणेश पुराण में वर्णित कथाओं के अनुसार इसी दिन समस्त विघ्न बाधाओं को दूर करने वाले कृपा के सागर अर्थात भगवान शिव और माता पार्वती के पुत्र श्री गणेश का आविर्भाव हुआ था। भगवान विनायक के जन्म दिवस पर मनाया जाने वाला ये महापर्व भारत के सभी राज्यों में भव्य तरीके से आयोजित किया जाता है। तो आइए आप गणेश चतुर्थी की कथा जान लेते हैं। कथा अनुसार एक बार माता पार्वती स्नान करने से पूर्व अपनी मैल से सुंदर बालक को उत्पन्न किया और उसका नाम गणेश रखा। फिर उसे अपना द्वारपाल बनाकर दरवाजे पर पहरा देने का आदेश देकर स्नान करने चली गई। थोड़ी देर बाद भगवान शिव आए और द्वार के अंदर प्रवेश करना चाहा तो गणेश जी ने उन्हें अंदर जाने से रोका। इस पर भगवान शिव क्रोधित हो गए और अपना त्रिशूल से गणेश जी का सिर काट दिया और द्वार के अंदर चले गए। जब माँ पार्वती ने पुत्र गणेश का कटा हुआ सिर देखा तो वे अत्यंत क्रोधित हो गईं। तब ब्रह्मा, विष्णु सहित सभी देवताओं ने उनकी स्थिति पर उनको शांत किया और भोलेनाथ से बालक गणेश को जिंदा करने का अनुरोध किया। महामृत्युंजय रुद्र उनके अनुरोध को स्वीकारते हुए एक गज के कटे हुए मस्तक को श्री गणेश के धड़ पर जोड़कर उन्हें पुनः जीवित कर दिया। आइए अब जानते हैं गणेश चतुर्थी पूजा विधि के बारे में। इस महापर्व पर लोग प्रातःकाल उठकर सोने, चांदी, तांबे अथवा मिट्टी से बनी गणेश जी की प्रतिमा स्थापित कर उनका पूजन करते हैं। पूजन के पश्चात नीची नजर से चंद्रमा को अर्घ्य देकर ब्राह्मणों को दक्षिणा देते हैं। इस पूजा में गणपति को 21 लड्डुओं के भोग लगाने का विधान है। मान्यता के अनुसार इस दिन चंद्रमा की तरफ नहीं देखना चाहिए।